Hello and welcome to the Oliveboard. मैं विजय सर और मेरे साथ हैं सोनू सर, और आज एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक की बात करने वाले हैं जिसे आप लोग बोलते हैं safe score, expected cut off, अलग अलग तरीके से इसको बोलते हैं। मैंने एक वीडियो बनाई भी थी और उसमें मैंने बताया भी था कि जनरल का 4600 ग्रेड पे का कितना जाना है, वो आप लोगों ने देखी भी थी। काफ़ी बच्चे मेरी बात से इत्तेफाक भी रखते थे, लेकिन कुछ बच्चों को थोड़ा सा माहौल गर्म भी लगा था। माहौल गर्म क्या, वो ये बोल रहे थे सर थोड़ा सा इसमें वेरिएशन होगा, और साथ ही साथ कुछ बच्चे ये भी बोल रहे थे सर जैसे ये जो है आपने जनरल का तो बता दिया, बाकी का मैं SC ST की बात करूँ, OBC EWS का, अगर हमें इंडिविजुअल पता चल जाए सब लोगों का अलग अलग, तो वो हम लोगों के लिए थोड़ा सा फ़ायदा हो जाएगा। तो सारी चीज़ों को जानने की कोशिश करेंगे कि जनरल पे कितने पे लगेगी, 4600 ग्रेड पे कितने पे जाएगा, 4200 कितने पे जाएगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट रहेंगे। तो एक बार ब्रीफ में सारी चीज़ों को हम जानने की कोशिश करते हैं। तो चलते हैं सोनू सर के पास, वो आपको एक एक चीज़ें आज जो कट ऑफ का जो आपके दिमाग में चल रहा था ना इतने दिन से फितूर, वो बिल्कुल क्लियर होने वाला है। और ये एकदम परम सत्य बात वाली बात होगी, चाहे आप इसको एक्सेप्ट करो या ना मत करो। कभी कभी क्या होता है कि हम कुछ देर की खुशी के लिए ना जो वास्तविक चीज़ें होते हैं उसको एडेप्ट नहीं करते, अपने मन को बहलाते रहते हैं, इतना नहीं है इतना नहीं है। वो अच्छी बात है, अगर आपको ऐसा लगता है तो कोई बुरा भी नहीं है, लेकिन फिर भी जो सच्चाई है वो तो सच्चाई है ही, चाहे आप उससे खुश हो नाराज हो, वो मैटर भी नहीं करता। तो एक बार सारी चीज़ों को जानने की कोशिश करेंगे, और जो लोग इत्तेफाक रखते हैं वो हमारे साथ रहें, और जो नहीं रखते उनको कोई दिक्कत वाली बात भी नहीं है, वो भी रहे।
वो भी रहे, वो भी समझ लें इस चीज़ को।
<laughs> अच्छा, वो भी समझ लें एक बार, ठीक है।
हाँ
बाकी की सारी चीज़ें आज बहुत अच्छे से क्लियर होने वाली हैं। तो सोनू सर एक बार सारी चीज़ों को ब्रीफ कर दीजिए बच्चों को।
बिल्कुल। हेलो एवरीवन, आप सभी को पता है आंसर की आप लोग की जो कुंडली है वो निकल चुकी है और सभी लोगों ने देख लिया होगा क्या आपने कारनामा किया एग्जामिनेशन में, क्योंकि आंसर की आने से पहले एक्सपेक्टेशन सबकी बहुत अलग होती हैं, लेकिन जैसे ही आंसर की आउट होता है उसके बाद सबके वो चेंज हो जाती है ना। आपको अगर एक्सपेक्टेशन होगा कि नहीं मेरा नंबर जो है वो 280 से ऊपर आएगा, और अभी हो सकता है कि वो 260 265 पर रह गया हो, तो कि काफ़ी क्वेश्चंस हो सकते हैं, अभी चैलेंज भी होंगे, बहुत सारा फैक्टर है, उसके ऊपर बात करेंगे। तो आज हम एक आपको safe score बताएंगे जो आंसर की आने के बाद जो चीज़ें निकल के आ रही है, जो एक सिनेरियो पूरा का पूरा सामने बन रहा है उसके ऊपर हम आपको बताएंगे। तो एक एक करके सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम देखो बात करेंगे अगर, तो आपको पता है कि जो फेवरेट पोस्ट अगर हम बोले ना, जितने अगर 35 लाख विद्यार्थी अगर वहां पर फॉर्म भर रहे हैं तो उसमें से बहुत सारे कई लाख विद्यार्थी ऐसे हैं जो कि इस तीन पोस्ट के लिए सपने देखते रहते हैं हमेशा, है ना। चाहे वो ASO MEA में हो, क्योंकि उनको पर्क्स अच्छे मिलते हैं, उनको घूमने के लिए अच्छा मिलता है, मतलब अच्छा पैसा मिलता है, अच्छे बेनिफिट्स मिलते हैं। उसके बाद ASO CSS हो गया और GST custom inspector हो गया। ये तीन पोस्ट जो है ना, ये मतलब बहुत ही फेवरेट पोस्ट यहाँ विद्यार्थियों का रहता है। तो मेजर जो अभी कंपटीशन होगा है ना, इस पोस्ट के लिए काफ़ी ज़्यादा होता है। और जो हम आपको बोलते हैं कि 290 चला जाएगा, 300 चला जाएगा, उस पर सिलेक्शन होगा, उसके पीछे की वजह यही है कि इस तीन पे जो लड़ाई है लड़ाई है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। तो ये एक फेवरेट पोस्ट है सीजीएल के अंदर में, जिसके लिए मतलब हज़ारों नहीं बोलेंगे हम, लाखों विद्यार्थी हैं जो कि इसके लिए फाइट करते हैं, इसीलिए
मतलब कहने का मतलब है सबको चाहिए यही, लेकिन मिल कुछ लोगों को पाता है, बाकी की और फिर उनको शिफ्ट होना पड़ता है।
हाँ और पोस्ट में चले जाते हैं। हाँ
लेकिन फिर वही बच्चे लौट के फिर बाउंस बैक करते हैं, अगले साल फिर देते हैं।
बिल्कुल,
लेकिन चाहिए यही, अगर रेस्पेक्ट वाली जॉब चाहिए, सीजीएल का मतलब है, अगर मैं कहूँ मोटा मोटी तो यही पोस्ट।
सीधा या तो कस्टम इंस्पेक्टर बन जाओ या फिर एएसओ के पोस्ट के लिए जाओ। अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखो ये चीज़ें हैं कि वो तो है ही उसके लिए, क्योंकि वो हाई जो आप देखते हो ना कट ऑफ हाई जाके चला गया, ये ज़्यादा नंबर पर सिलेक्शन हो रहा है, तो उसके लिए फैक्टर एक वो भी हाँ हमारा है। लेकिन उसके अलावे बहुत सारे ऐसे फैक्टर अभी काम करेंगे जो फाइनल रिजल्ट निकलेगा, जो फाइनल कट ऑफ डिसाइड होगा, है ना, जितने लोग मेरिट में बनेंगे उसके पीछे बहुत सारा फैक्टर काम करता है। सबसे पहला फैक्टर क्या है? नॉर्मलाइजेशन। अभी आपका आंसर की आया है, आपने जो भी स्कोर देखे हैं वो आपके रॉ स्कोर है, यानी कि आपके मुताबिक आपके नंबर बनने चाहिए, वो 250 बन रहा हो, 260 बन रहा हो, 270 बन रहा हो, 280 बन रहा हो या 300 प्लस बन रहा हो। आंसर की के मुताबिक आपने चेक किया है कि इतने नंबर बन रहे हैं। उसमें से कुछ अभी चैलेंज भी होंगे, है ना, बहुत लोग के निगेटिव नंबर भी चले गए होंगे, तो वो सारे फैक्टर्स हैं। कंप्यूटर यहाँ पर कितने लोग क्वालिफाई कर रहे हैं वो मैटर करेगा, क्योंकि यहाँ पर गेम चेंजर जो रहा है वो कंप्यूटर सब्जेक्ट रहा है। आपको पता है कि कंप्यूटर जो है काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जो कि 290, 295 स्कोर कर रहे हैं, 280 स्कोर कर रहे हैं, लेकिन कंप्यूटर क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। अब यहाँ पर इस बात पर थोड़ा सा एक क्लियर कर दूँ, 30% क्वालिफाइंग है, यानी कि 18 नंबर है ना, 18 नंबर आपको कम से कम चाहिए ये। और इसमें भी एक बात और चल रही है कि जो नॉर्मल पोस्ट के लिए उनको 18 नंबर तो चाहिए ही, लेकिन जहां पर कंप्यूटर थोड़ा सा स्पेसिफिक है, डिमांड ज़्यादा है, वहां पर इससे ज़्यादा नंबर पर उनको एक बार कंसिडर किया जाएगा, तो वो अलग बात है, लेकिन हम 18 नंबर आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। उस पर भी डिसाइड करेगा, बहुत सारे बच्चे यहाँ से बाहर हो जाएंगे। उसके बाद सेक्शनल कट ऑफ, यानी कि अब सेक्शनल कट ऑफ मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर दो फैक्टर और काम करेंगे। जो मैथ रीजनिंग का पेपर हुआ है, है ना, ध्यान से सुनना इस बात को, मैथ रीजनिंग का जो पेपर हुआ इसमें जितने विद्यार्थी ने एग्जाम दिया है ये सभी लोगों ने मतलब एक तरह से बोलने तो अच्छा किया है, ठीक है। पेपर इजी आया था, अटेम्प्ट जो है मैथ रीजनिंग में अच्छा सभी लोग सॉल्व करके आए हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर कट ऑफ की बात इसने मैंने इसलिए की क्योंकि यहाँ पर जो बाहर होने वाले विद्यार्थी हैं वो जीके जीए और इंग्लिश यहाँ पर रह जाएंगे, है ना, यहाँ पर स्कोर उनका नहीं बनेगा, जीके जीएस में स्कोर नहीं बनेगा, वो नंबर उतने नहीं ला पाएंगे, तो वो रह जाएंगे फिर। तो ये चीज़ें इसलिए मैंने सेक्शन कट ऑफ लगाई। उसके बाद टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट, टाइपिंग टेस्ट में बहुत लोग रह जाएंगे जो 1900 के आसपास डिप्रेशंस किए होंगे, है ना, वो सेफ रहेंगे क्योंकि आप कुछ गलतियां भी होंगी, वो चीज़ें जाएगी। तो अगर आपने 1900 के आसपास किया है तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं। उसके बाद निगेटिव मार्किंग, है ना, अगर एक क्वेश्चन गलत हुआ तो 4 नंबर गया, एक क्वेश्चन आपने छोड़ा 3 नंबर तो वो है, और एक निगेटिव वाला, यानी कि एक क्वेश्चन पर 4 नंबर से आप पीछे हैं, और 4 नंबर से पीछे होना मतलब हजारों विद्यार्थी आपके आगे चला गया, करेक्ट।
बिल्कुल।
Number of vacancies 37,000 vacancy है, 37,000 वैकेंसी है, है ना, प्लस ही है कुछ और। तो यहाँ पर इतने से 1 2 3 4 5 6 फैक्टर काम कर रहे हैं, है ना, और सारे फैक्टर आपको एक इशारा दे रहा है कि कट ऑफ जो है वो कहाँ जाएगा, एक safe score क्या है वो क्या रहेगा उसके बारे में। चलिए उसके बाद देखिए, अगर हम अब सीधा डायरेक्ट आते हैं पॉइंट पर, उन सारे फैक्टर को देखते हुए अभी एक safe score बता रहे हैं, इसको आप कट ऑफ मत मानिएगा। अभी ये safe score रॉ स्कोर हम बता रहे हैं कि जिस तरीके से बच्चों ने स्कोर किया है उसके लिए आपको नौकरी मिल जाए उसके लिए। अगर हम यूआर के लिए बात करेंगे तो अगर आप यूआर कैटेगरी से हैं, आप चाहते हैं कि ठीक ठाक पोस्ट आपको मिल जाए, है ना, सीजीएल के अंदर में, तो अगर आपका नंबर 265 से 270 के आसपास बन रहा है तो आप बहुत अच्छे तरीके से सेफ हैं, आपको नौकरी मिल जाएगी। वहीं पर ओबीसी से हैं तो 260 से 265 के आसपास बन रहा है तो आप सेफ हैं। ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 255 से 260, SC ST वालों के लिए 240 से 245, ठीक है। और जो एक्स सर्विसमैन है, अब उनका बहुत शिकायत होता है कि सब लोग यूआर की बात करते हैं, ओबीसी की बात करते हैं, हमें क्यों सब लोग छोड़ देते हैं, है ना, हम नहीं छोड़ रहे हैं आपको।
हमें क्यों छोड़ दिया यार, बात सही है।
ईएसएम वाले जितने भी कैंडिडेट हैं 140 से 145 के आसपास अगर आप स्कोर कर पा रहे हैं तो अपने आप को सेफ मानिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अब ये मत कहिएगा कि सर हमारा 140 नंबर है और हम जीएसटी इंस्पेक्टर बनना चाहते हैं, ये मत कहिएगा, क्योंकि उसके लिए नंबर ज़्यादा चाहिए, उस पर भी हम आएंगे। तो यहाँ पर यह है कि आपको नौकरी मिल जाएगी, जो मिले आपको नौकरी मिल जाएगी, क्योंकि पोस्ट बहुत सारे हैं, नौकरी आपको मिल जाएगी safe score के अकॉर्डिंग। अगर आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा, अगर आपके नंबर इनमें से हैं तो आप कमेंट ज़रूर करना सर कि मैं इस कैटेगरी से हूं और मेरा इतना नंबर बन रहा है। सभी लोग कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि वो डाटा अगर मेरे पास आता है तो उसके अकॉर्डिंग मैं थोड़ा सा और माइन्यूट डिटेल्स आपको बता पाऊंगा, तो ज़रूर कमेंट करना सभी लोग। उसके बाद देखिए, अब यहाँ पर ग्रेड पे की बात भी चलती है, क्योंकि
इसमें सर एक चीज़ और बतानी है, एक मैंने कट ऑफ बताई थी, उसको लेके काफ़ी बच्चे असमंजस में थे, वो थे तो उसमें क्या था बेटा, ये आपका 280, मैं आज भी बोल रहा हूँ कि जो 4600 ग्रेड पे या 4200 ग्रेड पे के लिए जाएंगे वो थोड़ी अच्छी नौकरी है, मतलब उसमें पे स्केल आपका ज़्यादा रहेगा तो कट ऑफ भी उसमें ज़्यादा रहेगी, तो आप में उसके लिए भैया 280 प्लस लाने ही पड़ेंगे।
हाँ, वो चीज़ें क्लियर कर दीजिए सर। 280 प्लस,
आप क्यों नहीं समझने की बात कर।
हाँ,
और ये जो बताया था वो अनरिजर्व्ड के लिए बताया था, जनरल के लिए।
यूआर के लिए।
मैंने किसी को स्पेसिफाइड ओबीसी एससी एसटी को अलग अलग नहीं बताया था। अब बच्चे को कोई कुछ समझ रहा है, कोई कुछ है, तो यही बात थी, आप लोगों को मैंने बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया।
हाँ, देखिए चीज़ों को मिस इंटरप्रेट करेंगे तो वो चीज़ें और गलत होती जाती है। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, सर ने भी वो उस वीडियो में वही बताया है, और यहाँ भी ये चीज़ लिखा हुआ है कि हम अभी यहाँ पर जो हमने बेंचमार्क रखा है वो यूआर का रखा है, क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा आता है। तो यूआर के लिए 280 प्लस जिनका हो रहा है तो वो इनके लिए इस ग्रेड पे के पोस्ट के लिए सेफ माने जाएंगे। और जो 2400 2600 वाले हैं, है ना, उनके लिए यहाँ पर 260 प्लस है यूआर, मैं अपर की बात कर रहा हूँ, पूरा हाईएस्ट कट ऑफ की, इसको क्रॉस कर रहे हैं तो उनके लिए वो सेफ है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका एक डिवीजन हमने हर तरीके से आपको बता दिया है कि नॉर्मल पोस्ट या फिर ग्रेड पे के हिसाब से क्या चीज़ें हैं उसके बारे में।
ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर आपको कोई भी पोस्ट चाहिए है ना, आपको बस दिमाग में ये चल रहा है क्योंकि हाँ नौकरी चाहिए, क्योंकि कमेंट में ना सिर्फ एक चीज़ नहीं आता सर, कमेंट में बच्चों का आता है सर मुझे जेएसओ के लिए बता दीजिए, कोई कुछ बोलता है, कोई कुछ बोलता है, मतलब बहुत ही अलग अलग तरीके से लोग सवाल पूछते हैं।
नौकरी चाहिए।
तो हम भी आपको 3-4 तरीके से अलग अलग तरीके से समझा रहे हैं और आपको जो आपका रिक्वायरमेंट होगा उसके हिसाब से आप समझ लीजिएगा इस चीज़ों को। अगर आपके दिमाग में ये चल रहा है कि चलो एग्जाम तो दे दिए किसी तरीके से, तैयारी तो कर लिए, पिछले 1-2 महीने में पढ़कर एग्जाम दे आया, पास भी करने की उम्मीद है, अब मन में सवाल ये है कि नौकरी मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो अगर आप यूआर से हैं और 260 प्लस स्कोर कर रहे हैं तो आपको नौकरी मिलनी पक्की है, ठीक है। ओबीसी ईडब्ल्यूएस से हैं, 250 से ऊपर स्कोर कर रहे हैं तो नौकरी मिलनी पक्की है। SC ST से हैं, 240 से ऊपर स्कोर कर रहे हैं तो नौकरी मिलनी पक्की है। और ESM वाले 140 से ऊपर है तो आपको नौकरी मिलनी बिल्कुल पक्की है, ठीक है। अब एक चीज़ और हम आपको बताएंगे। अब अभी आप लोगों ने एक चीज़ देखा होगा कि सर जो JSO होता है, AAO होता है, उसके लिए, अब उसके लिए चीज़ें थोड़ी सी डिफरेंट है, है ना। उसके डिफरेंट ये है कि ये जो नंबर देख रहे हैं इसमें आपको नहीं मिलेगा, साफ सीधी बात है ना। वो हाँ, वो होता है बहुत हाई कंपटीशन और बहुत ही अच्छी नौकरी होती है।
अच्छा सर।
उसके लिए आपको कहीं ना कहीं इसके आसपास जो है भटकना पड़ेगा। इसके आसपास अगर आप भटक रहे होंगे तो आप एस्पायर कर सकते हैं जो AAO की पोस्ट है, JSO की पोस्ट होती है उसके लिए, क्योंकि हाई कट ऑफ जाती है उसकी, है ना। अगर आपको अच्छा पैसा चाहिए, अच्छा नौकरी चाहिए, अच्छा पर्क चाहिए, है ना, बिल्कुल सेठ बाबू बन के रहना है, तो फिर इतना नंबर लाना पड़ेगा, तब आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं। अगर है इसके आसपास का नंबर तो फिर अपने आप को सेफ मानिए इस पोस्ट के लिए, ठीक है। तो यही एक डिटेल आप लोग को देनी थी। बाकी आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा आप किस पोस्ट के लिए एस्पायर कर रहे हैं, आपके दिमाग में कौन सी पोस्ट चल रही है कि आपको मिल जाए, आपके नंबर कितने बन रहे हैं, ठीक है, कंप्यूटर में क्या हाल चल रहा है आपका, क्या नंबर बना है। सभी लोग कमेंट ज़रूर करना, ज़रूर करना, क्योंकि उसके बाद जो वीडियो आएगी वो और ज़्यादा सटीक वीडियो आएगी, इसीलिए मैं बोला कमेंट करने के लिए।
और काफ़ी बच्चे परेशान हैं इसको लेके कि मान लीजिए सर इसमें नंबर कम रह गया, तो टेंशन मत लो, ये सिर्फ 6, 7, 8 महीने की बात पड़ेगी, क्योंकि 1 अप्रैल को दोबारा नोटिफिकेशन आ रहा है 2023 का।
बिल्कुल आ रहा है।
तो 2023 का नोटिफिकेशन आ रहा है, उसका यूट्यूब पे भी बैच स्टार्ट हो गया है। 9 बजे मेरा मैथ्स चलता है, 12 बजे सर की रीजनिंग की क्लास चलती है।
एग्जैक्टली।
साथ ही साथ जो बच्चे हमसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं उन लोगों के लिए बेटा 20 तारीख
हाँ,
से एसएससी फाउंडेशन मिशन 2023 एक बैच आ रहा है, जिसमें आपको जीके जीएस के 2 टीचर मिलेंगे, इंग्लिश के एक टीचर मिलेगा, मैथ मैं पढ़ाऊंगा, रीजनिंग सर पढ़ाएंगे।
मैथ रीजनिंग।
तो प्रॉपर एक तरीके से आपको पूरा सिर्फ एक काम करना है, एसएससी टीम का कूपन कोड लगा देना, सबसे ज्यादा डिस्काउंट इसी पे मिलेगा, एसएससी टीम।
ये आपका कूपन कोड है SSC team लगा देना तो आपको 45% का ऑफ मिल जाएगा। 20 तारीख से इसकी पहली जो क्लास होगी वो 20 तारीख में स्टार्ट हो जाएगी, तो बहुत दूर नहीं है।
बिल्कुल।
अगर मान लीजिए इधर भी स्किप कर रहे हो ना तो एक मौका और फिर आपके पास है अच्छे नंबर लाने का।
और अगर नहीं हुआ अभी, मान लो अभी निराश होने की जरूरत नहीं है, एक महीने के बाद नया नोटिफिकेशन सामने है, फॉर्म फिलअप करना है और तैयारी करनी है।
एक महीना भी कहाँ है सर, आज 15 हो गया, अच्छा 16,
और जो टेंटेटिव डेट जो दिया गया है ना वो है जून जुलाई टीयर 1 का,
1 जुलाई आपका CGL का वो भी आ रहा है, और साथ ही साथ आपका बहुत सारी वैकेंसी, बहुत साथ सिलेक्शन पोस्ट का भी चल रहा है, तो सारी वैकेंसी अच्छी है, बस आपकी तैयारी अच्छी होनी चाहिए।
तो समझ लो। बिल्कुल।
ये तो यही एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो आप लोगों को बतानी थी।
हाँ सर।
फिर भी किसी का डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना, और कोई भी बच्चा इसको नेगेटिव ना ले, सभी बच्चों से यही रिक्वेस्ट है।
हाँ।
गलतियां हम भी इंसान ही हैं, हो जाती हैं थोड़ी बहुत, कोशिश हम यही करते हैं कि आप तक एकदम प्रिसाइज तरीके से चीज़ें पहुँचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।